Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के क्लास में। और आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर आपसे डिस्कस करने वाले हैं, वो है कि क्लास टेंथ पास करने के बाद, क्लास टेंथ पास करने के बाद जैसे ही हम class 11th में एडमिशन लेते हैं और हम साइंस स्ट्रीम में जाते हैं, साइंस और mathematics, तो आप सबको पता है कि हमको physics पढ़ना होता है, physics कंपलसरी हमको पढ़ना होता है। और मेरा जहाँ तक एक्सपीरियंस है कि क्लास टेंथ का स्टूडेंट जैसे ही इलेवेंथ में एडमिशन लेता है और physics के सिलेबस से जब उसका इंट्रोडक्शन होता है, वो इंट्रोड्यूस होता है और सिलेबस को जब देखता है तो मैक्सिमम स्टूडेंट केवल सिलेबस के स्ट्रेंथ को देखकर और कुछ दिनों बाद जब अंदर के कंटेंट्स को देखते हैं तो ये देख के वो परेशान हो जाते हैं। कुछ तो मैनेज कर पाते हैं और कुछ मेरे को मालूम है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ जाते हैं। आज मैं कुछ टेक्निकल डिस्कशन आपसे करूंगा कि कैसे जब आप इलेवेंथ क्लास में जाते हैं तो physics का शुरुआत आपको किस ढंग से करना चाहिए, किन चीज़ों को आपको बिगनिंग में ध्यान देना चाहिए और किन चीज़ों को लेके आपको धीरे-धीरे आपको आगे बढ़ना चाहिए। खासकर यदि आप आई I T, J E E, NEET या सी यू ई टी के एग्जाम के लिए तैयार हो रहे हैं तब आपको physics पढ़ने के तरीके को फ्रॉम वेरी बिगनिंग, बहुत शुरुआत से ध्यान देना होगा। और आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि यदि आप जीरो लेवल पर भी हैं, और नेचुरली हम इलेवेंथ क्लास में जीरो लेवल से ही शुरू करते हैं क्योंकि टेंथ तक जो हम physics पढ़े होते हैं या टेंथ तक साइंस के पोर्शन में जो physics का पार्ट होता है वो नेग्लिजिबल है, नहीं के बराबर है, ओनली इंट्रोडक्शन है। और इलेवेंथ क्लास में हम उसको बहुत डेप्थ में पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं स्टार्टिंग से। तो हम यहाँ पर आज आपसे डिस्कस करेंगे कि physics की शुरुआत सिफर से शिखर तक, आप जीरो से लेकर इनफाइनाइट तक किस तरह से आप अपने पोजीशन को ले जा सकते हैं। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात जो होती है, मैं आपसे बात करूं सबसे पहले what is physics. What is physics, पहले तो यही समझना होगा भाई physics है क्या। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि हम physics पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं और हमको physics का बेसिक नेचर ही समझ में नहीं आता कि भाई इसमें पढ़ना क्या है। ये तो हर किसी को पता होता है, हर टीचर भी आपको physics के क्लास में बताता है physics is a branch of science. यह साइंस का एक ब्रांच है। साइंस के बहुत सारे ब्रांचेस हैं, उसमें से एक ब्रांच physics भी है। लेकिन बस इतना ही इसका इंट्रोडक्शन नहीं है। physics के हर ब्रांच का एक अलग ऑब्जेक्टिव है, अलग पर्पस है, उसको पढ़ने का अपना एक अपना तरीका है। आपको मालूम है कि हम अपने लाइफ में हर काम अलग तरीके से करते हैं। जैसे ही वर्क का नेचर चेंज होता है, हमारा वर्किंग प्रोसेस भी चेंज हो जाता है। एग्जैक्टली physics भी पढ़ने का अपना एक अलग तरीका है। तो physics एक्चुअल में है क्या, what is physics? Physics के तो बहुत से डेफिनेशन आपको बुक में मिलेंगे, लेकिन physics का जो सबसे सटीक डेफिनेशन है वो है physics is the study of nature and natural phenomena.
Physics प्रकृति में होने वाली घटनाओं और उनके कारण को जानने का विषय है। That means कितना इंपॉर्टेंट मैसेज है इस डेफिनेशन में कि नेचर में आपके सराउंडिंग में कुछ भी हो रहा है, आप साउंड सुन रहे हैं, आप लाइट देख रहे हैं, आप इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे हैं, जो कुछ भी आप नेचर में देख रहे हैं या जिनको आप यूज कर रहे हैं, सवेरे जागने से लेकर रात को सोने तक और इवन बेड में भी आप physics के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ही आपका लाइफ चलता है। तो आप अपने सराउंडिंग में जो कुछ भी देख रहे हैं सब physics है। इसलिए हर स्टूडेंट को मैं ये बोलता हूँ शुरुआत में कि सबसे पहले तो आप स्टडी का ने, नेचर का स्टडी करो। न्यूटन ने एप्पल को ड्रॉप होते हुए देखा, ग्रेविटेशन के बारे में सोचा। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने स्काई में लाइटनिंग देखा, इलेक्ट्रिसिटी के बारे में सोचा। जितने भी साइंटिस्ट ने आपको जो कॉन्सेप्ट दिए वो कहीं ना कहीं से उनका जो मैसेज था वो नेचुरल इवेंट्स थे, से था, प्रकृति में होने वाली घटनाओं से था। तो मेरा physics पढ़ने से पहले आप सभी को पहला संदेश, पहला मैसेज यही है कि आप physics को क्लासरूम तक लिमिट मत रखो, physics को आप क्लासरूम से बाहर देखो। आपको न्यूटन्स के रूल्स पढ़ाए जाते हैं तो उनको आप बाहर भी देखो कि कहाँ पर एप्लीकेबल है। आपको टार्क पढ़ाया जाता है, टार्क को आप बाहर देखो कहाँ एप्लीकेबल है। तो उससे होगा क्या कि physics के प्रति आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, क्योंकि एक ह्यूमन बीइंग है, एक आदमी का सोच है कि जैसे जैसे वह चीज़ों को जो पढ़ता है उनको प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ देखता है तो ऑटोमेटिकली इंटरेस्ट क्रिएट होता है। कई बार बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर physics में इंटरेस्ट कैसे पैदा हो? तो physics कोई इंटरेस्ट ऐसा चीज़ तो है नहीं आर्टिफिशियल चीज़ कि हाँ भाई मेरे में physics के लिए इंटरेस्ट पैदा हो गया। physics में इंटरेस्ट पैदा करने के लिए दो बहुत कंपलसरी चीज़ हैं। पहला, एक बेस्ट टीचर हो आपके पास physics के लिए जो चीज़ों को इस तरह से एक्सप्लेन करें, क्योंकि देखो चीज़ें समझ में आती हैं तो इंटरेस्ट पैदा होता है। मैं कई बार सोचता हूं कि इंटरेस्ट पैदा हो पहले पैदा होता है, समझ बाद में होता है, कि समझ पहले आता है इंटरेस्ट पैदा होता है। तो सही आर्डर यह है कि पहले समझ में आता है तो इंटरेस्ट पैदा होता है। आपने देखा होगा कि कई चीज़ें हमको इसलिए इंटरेस्ट पैदा नहीं हो पाती क्योंकि चीज़ें समझ में नहीं आती। तो आप प्रकृति में physics को खोजो, क्लासरूम के बाहर आप प्रकृति में खोजो। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात जहां तक मैं महसूस करता हूं physics के लिए वो है physics and mathematics. What is the relation between physics and mathematics? Mathematics is the heart of physics. ये उसका हार्ट है। जैसे बॉडी में हार्ट बंद हो जाए तो पूरा बॉडी का काम खत्म। mathematics ना हो आपके पास, आप physics नहीं पढ़ सकते। तो इलेवेंथ के स्टूडेंट्स को मैं सबसे पहला सजेस्ट यही करूंगा, पहला सजेशन मेरा यही है कि आप जो छोटे-छोटे, अब कितना mathematics पढ़ा जाए तो छोटे-छोटे जो मैथमेटिकल टूल्स हैं, एल्जेब्रा के, ट्रिग्नोमेट्री के, वेक्टर एल्जेब्रा के, कैलकुलस के, ज्योमेट्री के, ये ऐसे फार्मूले, ऐसे कॉन्सेप्ट जो physics के लिए ज़रूरी हैं, उनको सबसे पहले आप तैयार करो। यही फाउंडेशन है।
आज तक जितने भी स्टूडेंट को मैंने physics में कमजोर पाया, खासकर नीट एस्पिरेंट्स को, कि नीट के प्रिपरेशन करने वाले बच्चों को physics में प्रॉब्लम सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि मेरा बहुत लॉन्ग टीचिंग एक्सपीरियंस है, नीट प्रिपेयर करने वाले इतने बच्चों से मैं रेगुलर जुड़ा हुआ हूँ। मेरे को मालूम है कि mathematics उनको छोटा सा इंटीग्रेशन नहीं बनता, उनको डॉट प्रोडक्ट नहीं बनता, उसको क्रॉस प्रोडक्ट नहीं बनता, आप कैसे physics में कमांड कर पाओगे? तो सबसे पहले मैथमेटिकल टूल्स को आप स्ट्रांग करो। हमारे चैनल पर बहुत सारे मैथमेटिकल टूल्स के आपको वीडियोस मिलेंगे, प्लेलिस्ट में आपको सब मिलेगा। मैं आगे आपको उसको बताऊंगा भी और रिसोर्स में आपको बताऊंगा। तो मेरा पहला सजेशन है कि आप मैथमेटिकल टूल्स को स्ट्रांग करो, सबसे पहला काम। यदि अभी आप जीरो में भी हो कोई टेंशन नहीं, इमीडिएट आप मैथमेटिकल टूल्स पर अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। जैसे ही आपका बेस तैयार होगा physics आपसे बनने लगेगा। तो इसके साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं। Next thing is mathematics and sorry physics and concepts. मैं भी आपको बोला कि हर सब्जेक्ट को पढ़ने का अपना एक तरीका होता है। Physics is a completely concept based subject. आप चीजों को रटो मत यहां, आप physics को लर्न मत करो सीधे सीधे, आप तथ्यों को मत रटो। ये हिस्ट्री नहीं है कि आप तथ्यों को रट लोगे और फिर आप एग्जाम में अच्छा कर लोगे, ये मैं इसका तरीका नहीं है। कॉन्सेप्ट को आप समझो। मैं हमेशा physics के क्लास में बोलता हूं, एक कंसेप्ट हजारों प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है, लेकिन आपको सिर्फ एक प्रॉब्लम प्रिपेयर है विदाउट कॉन्सेप्ट, तो वह सिर्फ वही क्वेश्चन बस सॉल्व कर सकता है जिसको आपने तैयार किया है। जैसे एक आदमी को स्विमिंग आता है, वो तैरना सीख गया, तो ये मैटर नहीं है कि वो कौन से पॉन्ड में तैर रहा है, तैर रहा है, कौन से तालाब में तैर रहा है, कौन से झील में तैर रहा है, कौन से स्विमिंग पूल में तैर रहा है कि नदी में तैर रहा है। मेन मैटर is swimming, उसको तैरना आता है, वो तालाब काउंट नहीं करेगा। एग्जैक्टली यदि उसको physics का कॉन्सेप्ट क्लियर है, सपोज वो सेमीकंडक्टर्स के कॉन्सेप्ट जानता है, तो सेमीकंडक्टर से रिलेटेड सभी क्वेश्चन करके आएगा। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकालने का तो सबसे बड़ा फंडा यही है, क्योंकि कभी क्वेश्चन सीधे सीधे रिपीट आपको आईआईटी जेईई नीट में नहीं मिलेगा। तो कैसे बनाएं? तो कॉन्सेप्ट क्लियर है, आपने उस तरह के क्वेश्चन किए हैं, आपको डेप्थ में चीजों के बारे में जानकारी है, न्यू क्वेश्चन आप बना के आओगे। जैसे मैं बोला आपको तैरना आता है तो किसी भी तालाब में आप तैरोगे, आप तालाब सर्च नहीं करोगे कि मैं ये वाले तालाब में तैरना सीखा था कि भाई इसी में तैरूंगा। तो आप कॉन्सेप्ट को क्लियर करो सबसे पहले। कॉन्सेप्ट के लिए टीचर बहुत जरूरी है, physics में एक अच्छा टीचर आपको बहुत जरूरी है, तभी प्रॉपर कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। और चीजों को कुछ अपने से भी आप सीखो। Next is physics and numericals. आपको मालूम है कि न्यूमेरिकल्स का physics में बहुत बड़ा रोल है, लेकिन ये आखिरी चीज है। यदि आपका मैथमेटिकल टूल्स स्ट्रांग हो गया, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, तो न्यूमेरिकल को तो बनना पड़ेगा। कहाँ जाएगा वो? न्यूमेरिकल तो बनना पड़ेगा।
तो आप ये ध्यान रखना कि न्यूमेरिकल सिर्फ उन्हीं का नहीं बन रहा है जिनको फार्मूले नहीं पता और जिनके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। जिनको physics के भी फार्मूले आपको तैयार करने पड़ेंगे ना, not only basic mathematical tools, जितने भी डेरिवेशन हैं, और डेरिवेशन के फाइनल रिजल्ट को आप डायरेक्ट मत रटो, डेरिवेशन के स्टेप्स को भी समझो, क्योंकि स्टेप्स आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। कि सपोज एक्सियल पोजीशन में मैंने इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड निकाला तो मैंने रट्टा मार लिया कि भाई मैग्नेटिक फील्ड इतना होता है, मेरे को पता ही नहीं कि एक्सियल पोजीशन क्या है, मैंने कैसे रिजल्टेंट निकाला, कैसे उसका रिजल्टेंट इंटेंसिटी आया, ये प्रोसेस नहीं पता है। मैं देखा हूँ ज़्यादातर कॉम्पिटिटिव के स्टूडेंट जो होते हैं वो फार्मूला रट के न्यूमेरिकल्स बनाने शुरू कर देते हैं, ऐसा काम नहीं चलेगा। तो आप चीज़ों को न्यूमेरिकल्स यदि आपको बनाना है तो ये दोनों चीज़ आपको तैयार करना पड़ेगा। चलिए मैं आपसे बात करूं, आपके हेल्प के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट मैसेज मैं आपको दे दूं कि मेरे अभी अपने जो YouTube का चैनल है उसके साथ साथ, वहां तो आप पढ़ते हो, उसके साथ साथ यहां पर भी मैं आपके लिए फ्री क्लासेस दे रहा हूं अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर। तो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर मेरे फ्री क्लासेस भी चल रहे हैं, इस क्लास को भी आप ज्वाइन कर सकते हो रेगुलर। देखो ये इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए ये लाइव क्लास है, और यहाँ पर ध्यान देना कि इस क्लास में जो मैं ले रहा हूँ वो सभी क्या हैं, स्पेशल क्लासेस है, लाइव क्लासेस हैं, डाउट सॉल्विंग होता है, लाइव चैट होते हैं, क्विज होते हैं और क्वेश्चन प्रैक्टिस हम कराते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ साथ NCERT के प्रॉब्लम्स। और शेड्यूल हमारा क्या है, हमारा शेड्यूल है four to five P M, evening में फोर टू फाइव पी एम मेरा क्लास होता है। ये शेड्यूल है, आपको इलेवंथ का थ्री डेज लेता हूँ, ट्वेल्थ का थ्री डेज लेता हूँ, और इस क्लास में आपको मैं कंप्लीट प्रिपेयर करा रहा हूँ, वो भी पूरा फ्री। तो आप अनअकैडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए मोबाइल में, मेरे प्रोफाइल में जाके क्लास दे सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स है कि आप मेरे Telegram channel origin coaching Jeetendra Pandey, इस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करो। वहां पर मैं रेगुलर क्लास के कुछ देर पहले लिंक मैं वहां पर शेयर करता हूं, उसको शेयर करके आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और इस तरह से यदि आप अभी कुछ भी स्टार्ट नहीं किए हैं तो डोंट माइंड, कभी आपको सोचने की जरूरत नहीं कि मेरा शुरुआत नहीं हुआ। आज से ही शुरुआत करो और अपने physics को स्ट्रांग करो। इलेवेंथ में अच्छा करोगे, ट्वेल्थ भी अच्छा होगा, कॉम्पिटिटिव भी निकलेगा। Okay, all the best, thank you.